हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Prince Tech पर। आज की video में हम बात करेंगे Redmi 9A के update के बारे में। जी हाँ, यहाँ पर जुलाई मंथ का जो update हैगा वो रिलीज़ हो चुका है। 136 MB का ये जो update हैगा ये यहाँ पर जो है पहले रोल बैक कर दिया गया था। अभी एक वीक पहले इसको जो है रिलीज़ किया गया था, लेकिन किसी इशू आने की वजह से यहाँ पर जो है इसको रोल बैक कर दिया था। तो कुछ डिवाइस के अंदर ये update अभी भी नहीं मिला होगा और कुछ डिवाइस में मिल गया था। तो जिन डिवाइस में मिल गया था वो भी अपने मोबाइल में एक बार चेक करें। ये 12.0.25 का update है और जुलाई मंथ का update है, स्टेबल update है। तो जिन लोगों ने पहले update कर लिया था वो भी एक बार अपने फ़ोन में update चेक कर लें, कहीं उनको इसमें कोई इशू होगा तो कंपनी ने इसको डबल रोल बैक करके रिलीज़ किया है। तो आप जो है इसको जो है अपने मोबाइल में चेक कर लें और अगर आया हो तो इसको update कर लें। अगर video देखने के बाद में ही जो है आप अपने फ़ोन को update करें, video को पूरा देख लें, उसके बाद ही जो है आपको फ़ोन को update करना है, क्योंकि video के अंदर मैं आपको बता दूंगा कि ये update कितना सही है या नहीं है और आपको करना है या नहीं करना है। तो चलिए जल्दी से हम कर लेते हैं इसको update. और इसके अंदर कौन कौन से बग फिक्स हुए हैं, कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पर ऐड हुई हैं या फिर कोई कोई से बग्स जो है यहाँ पर हमें और देखने को मिलते हैं, वो सब मैं यहाँ पर कर दूंगा क्लियर। तो जब बिना देर के video को करते हैं स्टार्ट, let's go. यहाँ पर हमें एक बात और दुख दे गई है, यहाँ पर जो है अभी भी हमें एंड्रॉयड Q का update देखने को मिलता है, android11 अभी भी देखने को नहीं मिलता है, जबकि इस फ़ोन को रिलीज़ हुए हुए अच्छा खासा टाइम हो चुका है। तो मैं कंपनी से फिर यही सजेस्ट करूँगा कंपनी को कि यहाँ पर android11 का update दे जल्द से जल्द, नहीं तो Xiaomi के जो बजट स्मार्टफोन है उनकी बिक्री बहुत कम हो जाएगी, उनकी सेलिंग बहुत कम हो जाएगी। तो यहाँ पर Xiaomi को जो है जल्द से जल्द इसमें एक मेजर update देना चाहिए Redmi 9A के अंदर, जो कि इन्होंने इस बार भी नहीं दिया। आशा है कि अगला जो update होगा उसमें android11 हमें देखने को मिल जाए। मैं यहाँ पर फिर से फीडबैक दूंगा और आप भी यहाँ पर फीडबैक देते रहिए। तो यहाँ पर जो है update हो चुका है डाउनलोड। अब हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं रिबूट करके। यहाँ पर बहुत बार जो है Xiaomi के फ़ोन ब्रिक्स हो जाते हैं update के साथ में, तो इसलिए video को पूरा देखकर ही आपको आपके फ़ोन को जो है update करना है। विथआउट video को देखे हुए फ़ोन को कभी update मत करिए। यहाँ पर जो है मैं हर मंथ यहाँ पर जो है स्टेबल update की वीडियो, बीटा update की वीडियो लेकर के आता रहता हूँ। तो आपको पहले video देख लेना है, फिर ही update करना है फ़ोन को। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा फ़ोन जो है जुलाई मंथ के update में आ चुका है। यहाँ पर हमने इसको सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लिया है। अब कर लेते हैं जल्दी से बात इसके रिव्यू के बारे में, update review के बारे में, कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पर जो है बग्स बने हुए हैं और कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पर नई ऐड हुई हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करें स्ट्रक्चर की, तो यहाँ पर जो है सेटिंग का लोगो यहाँ पर चेंज कर दिया गया है, देख सकते हैं आप, वाइट कर दिया गया है। यहाँ पर पहले ग्रे था लेकिन अब वाइट कर दिया गया है। वहीं पर अगर हम देखें तो यहाँ पर एंटीनो बेंचमार्क स्कोर की बात करते हैं, तो ये हमें पहले के मुकाबले 150, 100, 150 के लगभग यहाँ पर इंक्रीज़ दिखता है, 1,00,999 दिखता है, जबकि पिछली बार था 1,00,800। तो यहाँ पर 100 का जो है यहाँ पर बिल्कुल थोड़ा सा चेंजेस हमें देखने को मिलता है, 200 का 150, 200 नंबर यहाँ पर इंक्रीज़ हुए हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर मल्टी टच से स्टार्ट करते हैं, सब बराबर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। मल्टी टच यहाँ पर बराबर 10 फिंगर ले रहा है, कोई ऐसा इशू देखने को नहीं मिलता है। ग्रे साइकिल टेस्ट भी चेक कर लेते हैं यहाँ, सही से कलर्स वगैरह भी देखने को मिल रहे हैं, बिल्कुल एज it is work. यहाँ पर ग्रे साइकिल भी वर्क कर रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, सारे कलर्स यहाँ पर अच्छे से शो हो रहे हैं। कलर बार भी टेस्ट चेक कर लेते हैं, लाइट के साथ में किस तरीके से यहाँ पर काम कर रहा है, सही से शो हो रहा है। अब बात करते हैं यहाँ पर जो है टेम्परेचर के बारे में। बैटरी टेम्परेचर यहाँ पर 35 डिग्री सेल्सियस दिखा रहा है और यहाँ पर जो है CPU temperature 42 degree Celsius दिखा रहा है। यहाँ पर अगर हम जैसे ही लोड देते हैं तो यहाँ पर जो है CPU का टेम्परेचर बढ़ जाएगा। कुछ एप्लीकेशंस को हम साथ में ओपन करते हैं और इनको जो है हम चलाते हैं तो यहाँ पर जो CPU का टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। देखिए आप 47 हो चुका है, अभी 42 था, यहाँ पर जो है 47, 42 के अराउंड चलता है। जैसे ही हम यहाँ पर एप्लीकेशंस ओपन करते हैं तो इंक्रीज़ हो जाता है, तो वो ज़्यादा कोई मैटर नहीं करता। यहाँ पर फ़ोन पिछले मंथ के मुकाबले थोड़ा कम हीटअप कर रहा है और साथ में अगर हम यहाँ पर देखें तो हैंगिंग इशू भी मुझे इस update के अंदर कम देखने को मिल रहा है, इतना हैंगिंग इशू देखने को नहीं मिल रहा है जैसा पहले था। यहाँ पर हम इजीली इसको वर्क करवा रहे हैं, नहीं तो यहाँ पर जो स्लाइड में भी यहाँ पर हैंग होता था। ऐप ओपनिंग स्पीड थोड़ी कम है। जी हाँ, मैं यहाँ पर Xiaomi को फिर बोलूँगा android11 का update दें तो उसमें यहाँ पर जो ऐप ओपनिंग की स्पीड है उसको प्लीज़ करके इंक्रीज़ करके दें, क्योंकि यहाँ पर ऐप ओपनिंग बहुत धीमे धीमे यहाँ पर जो है ऐप ओपनिंग की स्पीड ले रहा है। तो इस बात का विशेष रूप से Xiaomi ध्यान रखें। आप भी चाहें तो फीडबैक देते रहें, सेटिंग में जा कर के आपको फीडबैक यहाँ से देना है, यहाँ पर नीचे की साइड में आना है और फीडबैक यहाँ से देना है। यहाँ पर आप सर्विस एंड फीडबैक में जाइए, यहाँ से आप जो है सभी फीडबैक दे सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो इस update को कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर बैटरी का मैंने अभी ध्यान से देखा नहीं, क्योंकि 68% जो है हमने चार्जिंग थी और अब जो है 60 हो चुकी है, तो हो सकता है कि बैटरी का इशू हमें देखने को मिले इस update के अंदर। लेकिन आप चाहें तो इसको कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है मुझे कुछ बग्स जो है फिक्स होते हुए दिख रहे हैं और साथ में यहाँ पर 136 MB का update है, स्टेबल है, तो ईजीली हमें कुछ पता चल रहा है। अगर एंटीनो स्कोर यहाँ पर बड़ा नहीं होता तो मैं आपको मना कर देता इस update को करने को, लेकिन आप यहाँ पर इस update को कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर एंटीनो स्कोर यहाँ पर इंक्रीज़ हो चुका है। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि ऐसी कोई टेक्निकल वीडियो आपसे मिस ना हो। Thank you.